हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं शकील और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tailor buddy में। दोस्तों आज जो हमारे पास मशीन है उसमें दो प्रॉब्लम है। एक प्रॉब्लम तो ये है कि उस वो, वो जो मशीन है चलते चलते टैप मार रही है, यानी कि धागा नहीं पकड़ रही है। और दूसरा जो प्रॉब्लम है वो है कि सिलाई, जब भी हम सिलाई करते हैं यानी कि मशीन चलाते हैं तो kapda aage nahi ja raha hai. तो आज की इस वीडियो में हम सिर्फ kapda aage nahi ja raha hai वही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने मशीन की तरफ और यहाँ पर ये देखिए मशीन हमारी ये है और इस मशीन पर हमने धागा वगैरह सब चढ़ा लिया है। अब हम इसको सिलाई कर कर देखते हैं कि कपड़ा हमारा आगे जाता है या नहीं। ये कपड़ा है पॉलिस्टर का। अब हम इसमें सिलाई करेंगे और देखेंगे kapda आगे सरकता है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने सिलाई शुरू कर दी है और कपड़ा जो है सरकने का नाम नहीं ले रहा है। यहाँ पर धागा भी हमारा ऊपर का निकल चुका है। तो देखिए हम थोड़ा सा और सिलाई करेंगे, ये जाने का नाम नहीं ले रहा आगे। तो इसको हम निकाल कर ऊपर का जो धागा निकला था उसको फिर से हम सुई में डाल देंगे और डालने के बाद फिर से हम उस कपड़े पर सिलाई कर कर देखेंगे। अब की बार हम सिलाई इस तरह से डबल फोल्ड कर कर करेंगे और मशीन चलाएंगे। ये देखिए डबल फोल्ड कर हमने कर लिया है कपड़े को, कपड़ा वही है। और यहाँ पर हमारी मशीन चलना स्टार्ट हो चुकी है और कपड़ा ये देखिए खींच रहा हूँ तो भी आगे नहीं सरक रहा है। तो आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम होती होगी। तो हमने यहाँ पर निकाल लिया है, तो घबराइएगा नहीं, बिल्कुल आप भी आसानी से इसे कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले देखिए हमने चार पांच बार फोल्ड कर कर फिर से उसको सिलाई कर रहे हैं कपड़े को, तो भी ये kapda aage nahi ja raha hai. तो अब हम इसको बताएंगे कि किस वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो देखिए यहाँ पर जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर होती है हमारी दाती। ये देखिए मैं आपको ये बूट खोल कर दिखा देता हूँ, आपको अच्छे से दिखाई देगा। ये देखिए इस तरह से बूट खोला जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बूट को अलग कर लिया है खोलकर। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये प्लेट है, प्लेट के नीचे हमारी एक दाती होती है। जो दाती का जो काम है वो है कपड़े को आगे सरकाना। यहाँ पर देखिए दाती जो है वो हमारी बिल्कुल अंदर जा चुकी है, वो थोड़ी सी ऊपर उठी रहनी चाहिए तो ही जो है हमारा कपड़ा आगे को वो फेंकती है। तो यहाँ पर हमें उसको किस तरह से ठीक करना है मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा आपको करीब से दिखा देता हूँ वो दाती। ये देखिए ये अंदर जो आप देख रहे हैं, लगता है आपको दिखाई दे रहा है नहीं दे रहा है, यहाँ पर एक दाती होती है।
ये देखिए, तो हमें उसको थोड़ा सा ऊपर उठा लेना है। तो ऊपर किस तरह से हम उठाएंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर जो है बूट है उसको मैं थोड़ा साइड में कर कर हमें क्या करना है, जो मशीन का जो हेड है उसको उठा लेंगे। ये देखिए, ये जो हेड है उसको हम इस तरह से उठाएंगे। यहाँ पर उसका एक नट होता है, उस नट को हमें लूज़ करना है। वो नट कहाँ पर होता है मैं वो भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये यही वो नट है जिसे हमें लूज़ करना है। ये नट कहाँ पर है आप देखिए, ये देखिए यहाँ पर इसको ये रॉड है, ऊपर सबसे ऊपर वाली जो रॉड है उसी रॉड को ये नट लगा होगा। ये देखिए यहाँ से ये सबसे ऊपर वाला रॉड, इसका ये नट, इसको हमें लूज़ करना है। ये देखिए, अब इसको लूज़ करने के लिए हमें चाहिए एक पेचकस। सबसे पहले इसको इस तरह से देखिए ऊपर कर देना है इस नट को। अब हमें पेचकस लेकर इसको लूज़ कर लेना है। इस नट को लूज़ करने के लिए ये देखिए आपको इस तरफ इस तरफ इसको घुमाना है पेचकस को, तो ही ये लूज़ होगा। अपनी जो है ये देखिए इस तरफ आपको घुमाना है और तो बस थोड़ा सा ही आपको लूज़ करना है, ज़्यादा उसको अलग निकालना नहीं है। लूज़ करने के बाद जो है यहाँ पर देखिए लूज़ हो गया। अब इसके बाद जो है हमें दाती कहाँ से ऊपर करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए अभी भी हमारी दाती अंदर ही है, तो इसको ऊपर करने के लिए यहाँ पर आप देख देख सकते हैं, देखिए हुक है, हुक के बाजू में जो है ये रॉड है छोटी सी, उसको या आप उसको थोड़ा सा हल्का हल्का मार सकते हैं तो वो अंदर जाएगी, या फिर उसको आप अंगूठे से बाहर की तरफ ढकेल सकते हैं तो थोड़ा सा वो ऊपर आ जाएगी दाती। ये देखिए थोड़ी सी हमारी ऊपर आ चुकी है, आपको दिखाई दे रही होगी। ये देखिए, तो इस इतने से हमारा जो है काम नहीं चलेगा, हमें और थोड़ा सा उसको ऊपर कर देना है दाती को। और ऊपर करने के बाद ये हमारी कपड़ा जो है अच्छे से आगे ढकेलने लगेगी। देखिए यहाँ पर हमें हल्का हल्का सा थोड़ा थोड़ा उसको मारते रहना है और यहाँ पर जो है हमारी दाती ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से ऊपर आ चुकी है। ये देखिए अब हमारा जो कपड़ा है बहुत ही आसानी से आगे सरक जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं होगी। और एक बात का आपको ध्यान रखना है, ज़्यादा आपको दाती ऊपर नहीं करने से आपका जो कपड़ा कट फट सकता है। तो ये देखिए इतनी सी इतनी जो दाती देख रहे हैं आप, इतनी ही दाती हमें ऊपर कर देनी है। और उसके बाद ये जो हमने नट को लूज़ किया था उसको टाइट कर देना है अच्छे से, ताकि जो है हमारी जो दाती है वो दोबारा से अंदर ना चली जाए। तो इसको अच्छे से हम टाइट करेंगे।
बहुत ही सावधानी के साथ आपको इस काम को करना है, ये नहीं तो आपको चोट लग सकती है। यहाँ पर हमने जो हमारा नट है उसको टाइट कर दिया है। देखिए हमारी दाती भी बिल्कुल ऊपर आ चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो बूट हमने निकाला था, खोला था, इसको हम फिर से अपनी जगह पर इसको लगाकर टाइट कर देंगे। और उसके बाद वही हम कपड़ा लेंगे जो हमने पहले लिया था और फिर सिलाई लगा कर देखेंगे, यानी कि मशीन चला कर देखेंगे कि कपड़ा आगे सरकता है या नहीं। यहाँ पर हमने बूट को फिट कर लिया है, थोड़ा सा नट को उसके टाइट कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और नीचे का जो धागा है उसको हम ऊपर कर लेंगे। पहले नीचे का धागा निकल चुका था, तो यहाँ पर देखिए हमने इसको ऊपर कर दिया है नीचे के धागे को। अब हम सिलाई लगा कर देखेंगे, यानी कि मशीन चला कर देखेंगे कि कपड़ा आगे जाता है या नहीं जाता है। तो देखिए कपड़ा भी वही है और यहाँ पर देखिए बहुत ही आसानी के साथ कपड़ा आगे सरक रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा kapda aage nahi सरक रहा था उसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। तो इसी तरह से आप भी घर बैठे बहुत ही आसानी के साथ अपनी जो मशीन है उसको रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, साथ ही बेल आइकॉन भी दबाना होगा ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले सीधे आप तक पहुंच जाएगा। तो देखते हैं इसमें और एक प्रॉब्लम थी जो कि टैप मार रही थी, तो उस, उस टॉपिक को जो है हम अगले वीडियो में फिर कभी बताएंगे। तो फ़िलहाल से हम फिर से एक बार आपको मशीन चला कर दिखाएंगे कि कपड़ा किस तरह से आसानी से आगे जा रहा है। ये देखिए बहुत ही आसानी से कपड़ा आगे हमारा जा रहा है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। पाँच मिनट में आप अपनी मशीन को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। देखिए और जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कपड़े पर टैप आ रहा है हल्का हल्का, उस टॉपिक को कभी हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। तो देखिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।
दोस्तों video कैसी लगी है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकॉन भी दबाना ना भूलिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले सीधे आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।